Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज का विषय है शनिदेव के बारे में कुछ रोचक जानकारियाँ। शास्त्रों में बताया गया है कि शनिदेव न्याय के देवता हैं और वह व्यक्ति को कर्मों के अनुसार फल प्रदान करते हैं। बता दें कि शनिदेव सूर्यदेव के पुत्र हैं, लेकिन एक समय ऐसा भी आया जब वह अपने पिता से क्रोधित हो गए थे और उन्हें न्यायाधीश की उपाधि मिलने के पीछे भी रोचक कथा जुड़ी हुई है। हिंदू धर्म में शनिदेव का स्थान बहुत ही महत्वपूर्ण है। शनिदेव साक्षात रुद्र हैं और ज्योतिष शास्त्र में यह भी बताया गया है कि शनिदेव न्याय के देवता हैं और समस्त देवताओं में शनिदेव ही एक ऐसे देवता हैं जिनकी पूजा प्रेम के कारण नहीं बल्कि डर के कारण की जाती है। इसका एक कारण यह भी है क्योंकि शनिदेव को न्यायाधीश की उपाधि प्राप्त है। मान्यता है कि शनिदेव कर्मों के अनुसार जातकों को फल प्रदान करते हैं। जिस जातक के अच्छे कर्म होते हैं उन पर शनिदेव की कृपा बनी रहती है और जो व्यक्ति बुरे कर्मों में लिप्त रहता है उन पर शनिदेव का प्रकोप बरसता है। आइए जानते हैं कौन है शनिदेव, क्या है उनके जन्म से जुड़ी कथा और कैसे बने वह न्यायाधीश। कौन है शनिदेव? शास्त्रों के अनुसार शनिदेव भगवान सूर्य तथा माता छाया के पुत्र हैं। इन्हें क्रूर ग्रह का श्राप उनकी पत्नी से प्राप्त हुआ था। इनका वर्ण कृष्ण है और यह कौवे की सवारी करते हैं। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार शनिदेव श्री कृष्ण के अनन्य भक्त थे और बाल्यावस्था में ही भगवान श्री कृष्ण की आराधना में लीन रहते थे। युवावस्था में उनके पिता ने उनका विवाह चित्ररथ की कन्या से करवा दिया। एक बार जब उनकी पत्नी पुत्र प्राप्ति की इच्छा के लिए शनिदेव के पास पहुंची, तब न्याय देवता श्री कृष्ण की भक्ति में लीन थे। वह बाहरी संसार से पूर्ण रूप से कट चुके थे। प्रतीक्षा करके जब उनकी पत्नी थक गई, तब उन्होंने क्रोध में आकर शनिदेव को श्राप दे दिया और कहा कि वह जिसे भी देखेंगे वह नष्ट हो जाएगा। ध्यान टूटने के बाद शनिदेव ने अपनी पत्नी को बहुत मनाया और श्राप वापस लेने को कहा। उनकी पत्नी को भी अपनी भूल का पश्चाताप हुआ, लेकिन श्राप वापस लेने की शक्ति उनमें नहीं थी और इसी वजह से शनिदेव अपना सर नीचा करके रहने लगे, क्योंकि वह नहीं चाहते थे कि उनके कारण किसी पर भी विपत्ति आए। इसलिए ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है, शनिदेव यदि रोहिणी वेतन करते हैं तो पृथ्वी पर बारह वर्षों के लिए घोर दुर्भिक्ष पड़ जाता है, जिससे जीव जंतुओं का बचना मुश्किल हो जाएगा। कैसे मिली शनिदेव को न्यायाधीश की उपाधि? किंवदंतियों के अनुसार जब भगवान सूर्य अपनी पत्नी छाया के पास पहुंचे तो सूर्य के प्रकाश से उनकी पत्नी छाया ने आंखें बना ली थी। इसी वजह से शनिदेव का रंग श्याम रंग अर्थात काला पड़ गया। इस इसी बात से शनिदेव अपने ही पिता से क्रोधित हो गए। शनिदेव ने आगे चलकर भगवान शंकर की घोर तपस्या की और इस तपस्या से।
उनका संपूर्ण शरीर पूर्ण रूप से जला लिया। शनि की भक्ति को देखकर भगवान शिव बहुत प्रसन्न हुए और उन्हें वरदान मांगने को कहा। शनिदेव ने वरदान के रूप में मांगा कि वह चाहते हैं कि उनकी पूजा अपने पिता से अधिक हो, जिससे सूर्य देव को अपने प्रकाश का अहंकार टूट जाए। भगवान शिव ने शनिदेव को वरदान दिया कि वह तुम नवग्रहों में श्रेष्ठ हो जाओगे और पृथ्वीलोक पर न्यायाधीश के रूप में तुम लोगों के कर्मों के अनुसार फल प्रदान करोगे। इसलिए आज भी भगवान शिव, आज भी भगवान शनि को न्यायाधीश के रूप में पूजा की जाती है और सभी ग्रहों में उनका स्थान बहुत ऊंचा है। ज्योतिष शास्त्र में क्या है शनिदेव के ग्रह का महत्व? ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि शनि ग्रह की गणना अशुभ ग्रहों में होती है और वह नौ ग्रहों में से सातवें स्थान पर आते हैं। वह एक राशि में तीस महीने तक निवास करते हैं और मकर व कुंभ राशि के वह स्वामी ग्रह हैं। शनि की महादशा उन्नीस वर्ष तक रहती है। वहीं शनि के गुरुत्व बल के कारण अच्छे और बुरे विचार शनि तक पहुंचते हैं, जिस वजह से कर्म के अनुसार फल की प्राप्ति होती है। इसलिए जो लोग किसी भी प्रकार के बुरे कर्म में लिप्त नहीं होते, उन्हें शनिदेव से डरने की आवश्यकता नहीं है। उनकी उपासना से ही शनिदेव आसानी से प्रसन्न हो जाते हैं। यहाँ मुहैया सूचना सिर्फ मान्यताओं और जानकारियों के आधार पर आधारित है। यह बताना जरूरी है, Gahna cooking lifestyle किसी भी तरह की मान्यता जानकारी की पुष्टि नहीं करता। किसी भी जानकारी या मान्यता को अमल में लाने के लिए पहले संबंधित विशेषज्ञ से सलाह लें। ओम स्वयं शनिचराय नमः। शनिदेव शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा में इस मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। इस मंत्र के जाप से शनिदेव की विशेष कृपा बरसती है। इस मंत्र के जाप से के लिए शनिवार के दिन सुबह उठकर स्नान करें और काले वस्त्र धारण करें। शनि मंदिर जाकर उन्हें तिल या सरसों का तेल दान करें। इसके बाद मंत्र का जाप शुरू करें। Thanks for watching this video. Please subscribe this channel. जय शनिदेव।